अस्सलाम वालेकुम। global perspective में सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ होती है वो डेवलपमेंट होती है पॉइंट की, क्योंकि उसमें रीजनिंग करनी होती है। तो आज हम टोटल इसके ऊपर बात करते हैं कि एक डेवलप पॉइंट क्या होता है और एक अनडेवलप पॉइंट क्या होता है। तो वीडियो को गौर से देखिएगा और बाकी अगर आपके जहन में है कि how to attempt eight marks, six marks, fifteen, twenty four, तो those videos are readily available in the global perspective की जो हमारी प्लेलिस्ट है। ये इंतहाई इंपॉर्टेंट पॉइंट है, so please keep in mind. अगर आपको ये समझ आ जाता है कि डेवलप पॉइंट और उसको कितना हम एक्सपेंड करते हैं और क्या क्या इंक्लूड करते हैं, तो your task is done, फिर सब कुछ इजी है। तो अब गौर से आगे देखना है और कोई चीज़ अगर नहीं आपके जहन में कोई क्वेश्चन होता है, कोई समझ नहीं आता, तो प्लीज़ do right, because बड़ी मेहनत करता हूँ मैं इस चीज़ के ऊपर कि आपको इजी वर्ड्स के अंदर ये समझ आ जाए। तो let's start.
ये हम एक 24 मार्क्स का क्वेश्चन देख रहे हैं। Your government wants to reduce pollution from transporting food over long distances. अब इसका जो पॉइंट नंबर थ्री है, the following suggestions have been made, increase taxes on food transported from other countries. तो इसके ऊपर एक developed या अनडेवलप्ड पॉइंट क्या होता है, अब ज़रा उसको देखें। अब आप ये देख रहे हैं कि ये एक बच्चे ने लिखा है, increasing taxation on the long distance transportation of food will reduce pollution by encouraging people to buy locally. अब यहाँ तक बच्चे ने लिखा है और अब इसमें फर्दर उसने डेवलपमेंट नहीं की कि आगे इसका क्या कंसिक्वेंस है। तो अभी तक जो उसने लिखा है वो ठीक लिखा है, बट फुल डेवलप डेवलपमेंट नहीं हुई, तो इसलिए इसके पूरे मार्क्स नहीं होंगे। अब फर्दर डेवलपमेंट देखते हैं कि क्या चाहिए। जो पहला पार्ट बच्चे ने लिखा है बिल्कुल ठीक था, लेकिन कंसिक्वेंस नहीं था। अब एक और बच्चे ने क्या लिखा है, because foreign food will become more expensive and people will only be able to afford local food. तो अब ये फुली डेवलप पॉइंट हो गया है। तो आपको इस तरह के छः पॉइंट्स चाहिए होते हैं डेवलप पॉइंट्स आप ट्वेंटी फोर मार्क्स में। बट एनीवेज इस तरह आपने कोई भी पॉइंट हो, चाहे वो थ्री मार्क्स हो, सिक्स मार्क्स हो, ट्वेल्व मार्क्स हो, जो भी क्वेश्चन हो, you have to do in this way. Develop point को इसी तरह करना है। अब इसको हम फर्दर देखते हैं कि सोर्स में से अगर हम एग्जांपल दे के डेवलप करें तो वो कैसे होता है। तो अब आप ये स्टेटमेंट देखें। अब आप ये देखो कि इसमें फर्दर बच्चे ने पहला पॉइंट आपने जो डेवलप देख लिया, आप दूसरी तरह से डेवलप करोगे इसको, आप ये भी लिख सकते हो, this is supported in source four when Henny says that food that has travel a long way cost a lot of money and causes pollution. तो सोर्स से जब आपने एविडेंस दे दिया तो आपका ये भी डेवलप पॉइंट कंसिडर होता है। तो ये इतना आसान होता है जीपी के अंदर, कॉज एंड कंसिक्वेंस आपने जहन में रखना है और वो एक फुल डेवलप पॉइंट आपके सामने एग्जांपल्स हैं, ये बार बार देखें।
और यही वो चीज़ें हैं जो इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छे मार्क्स देंगे। अब हम ज़रा एक और वो स्ट्रेंथ एंड वीकनेस का सोर्स देखते हैं। ये देखिए स्टेटमेंट। अब ये एक सोर्स थ्री से क्वेश्चन दिया गया है, एक स्टेटमेंट है, it is good to transport food over long distances, what are the strengths and weaknesses of the argument supporting this claim. तो अब आप ये अनडेवलप पॉइंट देखें पहले कि ये अनडेवलप पॉइंट है कि strength of Hani's argument is the use of personal experience from her background on the farm. अब फर्दर इसने अगर इसको थोड़ा सा और एक्सप्लेन किया होता तो यही पॉइंट डेवलप बन जाता था जो आप ये स्क्रीन पे लिखा हुआ देख रहे हैं। अब ये बच्चा क्या कर रहा है, इसने सिर्फ ये बताया कि ये वीकनेस क्यों है आर्ग्यूमेंट की, क्योंकि this experience may not apply to many other people and could be biased, it is not strong evidence. तो ये है फुल इस डेवलप पॉइंट, जितना भी आपने एक्सप्लेन करना होता है जीपी में। तो I hope कि ये आपको समझ आ गया होगा। अगर कोई भी क्वेश्चन, कोई भी इशू आपके जहन में है तो please do write. See you in next video. अल्लाह हाफिज़।